तो आज के वीडियो में हम लोग क्लास इलेवेंथ यानी कि H S first year H S first year की political science की syllabus को डिस्कस करेंगे 2024-25 के लिए। ये वीडियो स्पेशली ahsec बोर्ड के लिए है, ठीक है। तो इस वीडियो को पूरा देखना। यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूंगा कि political science में आप लोगों को कौन से कौन से चैप्टर्स यूनिट जो है ना पढ़ के जाने चाहिए, और चैप्टर के साथ मैं टॉपिक्स भी बता दूंगा कि चैप्टर्स के अंदर कौन से कौन से टॉपिक्स हैं। ये सारे ही जो चीज़ें ना जो इंक्लूड की गई है, ये इंपॉर्टेंट डिटेल में मैं आप लोगों के लिए बता दूंगा, ठीक है। बस वीडियो को आप लोग पूरा एंड तक देखना। तो सबसे पहले तो हमारा है दो बुक है, जैसे आप लोगों को पता ही होगा। तो दो बुक में से सबसे पहला हमारा पॉलिटिकल थ्योरी है। तो पॉलिटिकल थ्योरी से पहला यूनिट जो है इंट्रोडक्शन टू पॉलिटिकल थ्योरी, यहाँ से छः मार्क्स है। सेकेंड यूनिट फ्रीडम, यहाँ से आपका छः मार्क्स। इक्वालिटी यहाँ से छः मार्क्स। फिर सोशल जस्टिस से भी छः मार्क्स। राइट्स यहाँ से भी छः मार्क्स। सिटीजनशिप यहाँ से छः मार्क्स। फिर यूनिट सेवन यानी कि नेशनलिज्म, ठीक है, और सेकुलरिज्म यूनिट एट, दोनों का मिला के जो है ना वो फोर मार्क्स है। तो unit four, unit six, six, seven और एट दोनों को मिला के जो है ना वो फोर मार्क्स है। ये तो हो गया हमारा पहला बुक, ठीक है। उसके बाद सेकंड बुक जो है हमारा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एट वर्क। तो यहाँ पे जो है ना हमारा यूनिट वन जिसका नाम है कॉन्स्टिट्यूशन, तो पहला फोर मार्क्स के लिए। Second unit rights of Indian constitution six marks के लिए। Election and representation three marks के लिए। एग्जीक्यूटिव फोर्थ यूनिट है छः मार्क्स के लिए। लेजिस्लेचर छः मार्क्स। मैं चैप्टर के अंदर भी बताऊंगा, यूनिट के अंदर भी बताऊंगा कि कौन से कौन से टॉपिक्स पढ़ना है। फिलहाल तो मैं ये बता लूँ, वीडियो को पूरा देखना। जुडिशरी छः मार्क्स के लिए, फेडरलिज्म तीन मार्क्स, लोकल गवर्नमेंट तीन मार्क्स और constitution as a living document and its philosophy, तो यहाँ पे तीन मार्क्स, ठीक है। टोटल हो गए कितने हमारे हंड्रेड मार्क्स, बीस मार्क्स प्रोजेक्ट को लेके। तो यहाँ पे देखो जैसे पॉलिटिकल थ्योरी पहला पार्ट हो गया हमारा, तो पहला यूनिट क्या था, an introduction to political theory. तो यहाँ से क्या क्या पढ़ना है, जैसे what is politics, necessity of study of political theory, scope and utility of political theory. तो ये टॉपिक्स को एकदम क्लियर करके रखना है, ये बोर्ड्स के द्वारा इशू किए गए टॉपिक्स है। जैसे यूनिट सेकंड हो गया फ्रीडम, तो यहाँ पे आपको meaning of freedom, constraint and its necessity, concept of harm principle, negative and positive liberty of freedom expression, तो ये सब सारे जो है ना टॉपिक्स आप लोगों को क्लियर कर देना है एग्जाम्स के पहले पहले, ठीक है। सारे ही टॉपिक को मैं डिटेल में बोलता नहीं रहूँगा, नहीं तो ये वीडियो लेंदी हो जाएगा। आप लोग पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लेना या फिर पॉज करके जो है ना वो बुक में सारे टॉपिक्स को मार्क कर लेना, या फिर हो सके तो वीडियो को सेव कर लेना, जब भी जरूरत पड़े आप लोग इस वीडियो को खोल के देख लेना, ठीक है। तो सारे ही यूनिट्स के साथ जो है ना टॉपिक्स ऑलरेडी हम लोगों ने प्रोवाइड कर दिए हैं कि कौन से कौन से टॉपिक जो है ना आप लोगों को कौन से कौन से यूनिट से पढ़ना है और कौन से कौन से जो भी टॉपिक्स यहाँ पे नहीं है समझ लो कि वो टॉपिक्स क्या है सारे डिलीटेड हैं, तो वो सब आप लोगों को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है एक तरीके से, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारे सारे ही यूनिट्स के साथ टॉपिक्स। प्रोजेक्ट में आप लोगों को ये ये मिल सकता है, तो वो तो स्कूल के कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि वो लोग क्या देते हैं, ठीक है। आगे आपको किस सब्जेक्ट्स के ऊपर वीडियो चाहिए ज़रूर बताना। बहुत सारे चैप्टर्स के एक्सप्लेनेशन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस नोट्स ऑलरेडी हम लोगों ने प्रोवाइड कर रखी है, तो काइंडली उसे भी जाकर ज़रूर चेकआउट करना, आपको बहुत हेल्प मिलने वाला है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, टिल देन गुड बाय।